Good morning, class 4th. Today we are going to start chapter number 4th, Leisure. That is a poem. Okay. देखो सबसे पहले लेजर का मतलब क्या होता है? लेजर का मतलब होता है फ्री टाइम, यानी कि जब हम ऐसा टाइम जिसमें हम अपना जो हमारा मन करता है वो करते हैं। जैसे आप अपने फ्री टाइम में क्या-क्या करते हैं? खेलते हैं, टीवी देखते हैं। इसी तरीके से बड़ों के लिए भी ऐसे लेजर टाइम होता है। So let's start. What is this life if full of care? यानी कि ये क्या जीवन है, क्या जीवन है जिसमें सिर्फ बहुत सारा काम काम और बस काम ही है। We have no time to stand and stare. हमारे पास कोई समय नहीं है ना खड़े होने के लिए, ना किसी चीज़ को अच्छे से देखने के लिए। स्टेयर मतलब किसी चीज़ को अच्छे से देखना, वो भी बहुत देर तक, खुली आँखों से जैसे देखते हैं ना, इस तरीके से। और स्टैंड मतलब एक जगह पर रुक कर, रुक जाना, बैठ जाना, ठीक है ना। No time to stand beneath the boughs, कि कोई समय नहीं है किसी के पास भी जो कि ऐसा, जैसे ये बॉ क्या होता है, वृक्षों की जो टहनियाँ होती हैं, तो बीनीथ the बॉज का मतलब हो जाता है कि वृक्षों की टहनियों के नीचे जो छाया है उसको भी नहीं ले पाते हैं। कोई इतना टाइम नहीं है किसी के भी पास कि वो आ, कि वो आराम से पेड़ों के नीचे छाया में बैठ जाएं, सुंदरता को महसूस करें। And stare as long as sheep और काउस, ये स्टैंड का तो हो गया। एंड स्टेयर और देखते रहें, देखते रहें, जैसे कि भेड़ें और गायें वगैरह देखती रहती हैं। आप देखते हैं ना ये कितनी देर तक ऐसे बैठी रहती हैं, बैठी रहती हैं। आपने यहाँ फिगर में भी देखा है, ये डायग्राम जो नीचे एक व्यू जो बनाया हुआ है, यहाँ भी आप देख रहे हैं, ठीक है ना। तो कि बस बैठी हुई हैं, कोई काम नहीं है, कुछ नहीं है। मतलब आप ये सोचिए कि जानवर वो चीज़ें कर सकते हैं लेकिन हम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास इतना टाइम ही नहीं है। No time to see when woods we pass, कि कोई समय नहीं होता, हम इत-, हम रोज़ इन लकड़ियों में से गुजरते हैं, रोज़ इन पेड़ों के साइड से गुजरते हैं, लेकिन कभी भी हमने कुछ भी महसूस नहीं किया। क्या? Where squirrels hide their nuts in grass, कि कहाँ पर ये गिलहरियाँ आकर अपने मेवे वगैरह, नट्स मतलब मेवे, जैसे मेवे अपने घास में छुपा के चली जाती हैं, कहाँ छिपा के चली जाती हैं, हमने तो कभी वो भी नहीं देखा। No time to see in broad daylight, कोई समय नहीं है कि हम पूरी दिन के उजाले को, चमकते हुए दिन के उजाले को, ब्रॉड मतलब वाइड, वाइड, I mean मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और डे लाइट आपको पता ही है, लाइट ऑफ सन। तो कोई ऐसे समय नहीं है कि सूर्य की रोशनी को, तेज़ रोशनी को एक बार अच्छे से देख लिया जाए, महसूस कर लिया जाए।
और streams full of stars like skies at night, और इसमें इतनी सूर्य की जो रोशनी तेज़ है उसमें अब जब स्ट्रीम्स मतलब नदियाँ वगैरह, तो नदियाँ ये जो जब बहती हैं तो ऐसे लगता है जैसे बहुत सारे तारे अपने में भरी हुई हैं, यानी कि पानी को स्टार्स से कंपेयर किया गया है, ठीक है ना, कि ये जो नदियाँ हैं पूरे भरे हुए तारे, मतलब तारों से भरी हुई नदी जो है बहती है, और जैसे लाइक स्काईज एट नाइट, जैसे कि रात में आसमान लगता है तारों के साथ भरा हुआ, उसी तरीके से दिन में ये नदियाँ जो हैं तारों से भरी हुई, मतलब पानी से भरी हुई लगती हैं, ठीक है। No time to turn at beauty's glance, glance मतलब सुंदरता को अच्छे से जल्दी से निहारना। तो मतलब इतना समय भी नहीं है कि ये जो प्रकृति है, ये जो ब्यूटी, मतलब जो प्रकृति है, नेचर, उसकी जो ब्यूटी है उसको हम एकदम से अच्छे से देख सकें, इतना समय भी हमारे पास नहीं है। And watch her feet how they can dance, कि किस तरीके से ये जो नेचर है, ये एक सुंदरता जो है वो किस तरीके से डांस करती है। मतलब कहने का मतलब क्या है कि सुंदरता को कभी हमने बिल्कुल एकदम से, अ, बिल्कुल एकदम से कभी भी देखा ही नहीं, कभी उसको नोटिस ही नहीं किया कि सुंदरता किस तरह से नाचती है, किस तरह से उसकी सुंदरता के पैर तो देखो। इतना समय भी हमारे पास तो नहीं है। No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes begin. इतना भी समय नहीं है कि यहाँ पर क्या कहा गया कि इतना भी समय नहीं है कि हम सब, मतलब सबकी जैसे जो सुंदरता है, जो ब्यूटी है, उसकी जो मुख्य आकृति है जिस तरीके से अलग-अलग तरीके से बनाई जाती हैं और इम्प्रूवमेंट करते हैं कि किस तरीके से अच्छे से वो स्माइल करके देख सके, ठीक है ना, वो भी अपनी खुली आँखों से उसकी आँखें जो है उसकी सुंदरता को महसूस कर सके। ऐसा यहाँ पर हमारे पास तो इतना समय भी नहीं है कि जो प्रकृति है, जो नेचर है, उसकी ब्यूटी को हम अच्छे से देख सकें, हम देख सकें कि किस तरीके से जो जानवर है या फिर जो भी हमारे नेचर के बीच में आते हैं वो सब किस तरीके से क्या-क्या करते हैं। हमारे पास तो इतना समय भी नहीं है। A poor life this if full of care, हम कितना निर्धन जीवन जीते हैं, गरीब जीवन जीते हैं हम, क्योंकि इसमें सिर्फ काम काम और सिर्फ काम है, अपने लिए तो हमारे पास कोई समय ही नहीं है। We have no time to stand and stare, हमारे पास तो खड़े होने का भी समय नहीं है, किसी चीज़ को अच्छे से देखने का भी समय नहीं है, ठीक है। ये था आपकी पोएम लेजर। इसके वर्ड मीनिंग्स और डिफ़िकल्ट वर्ड अभी हम करते हैं। ओके।